Hello all, welcome to my channel. तो आज की रेसिपी जो है वो ToothRecovery पेशेंट के लिए है और आयरॉनिकली ये मीठे में है। तो इनको मीठा अलाउ करा हुआ है, तो मीठे में एक इंस्टेंट एनर्जी भी मिलती है, तो इसलिए मैं एक मीठी रेसिपी बना रही हूँ। तो जैसे कि आप देख रहे हैं कि ये कढ़ाई है, मीडियम साइज़ की कढ़ाई है, इसको मैंने अभी स्लो फ्लेम में रखा हुआ है। और आज की जो रेसिपी वह है वो है सूजी का हलवा। तो ये बिल्कुल इस ब्रांड की, और मैंने फाइन सेमोलिना सूजी ली हुई है। इसमें दो तरीके की आती हैं, जो एक फाइन होती है, थोड़ी मोटी होती है, तो हमने हलवे के लिए फाइन वाली यूज़ करी है। जैसे कि आप देख रहे हैं कि हलवा बनाते टाइम हमको बहुत ध्यान रखना पड़ता है, माप का बहुत ध्यान रखना पड़ता है कि कितना हमने सूजी लेना है, कितना आटा, कितना पानी और कितनी चीनी। तो इसका हमें माप का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना पड़ता है। तो अब आप ये देख रहे हैं कि ये मेरे पास एक सफ़ेद कटोरी में आधा कटोरी मेरे पास सूजी है। तो अब मैं क्या करूँगी, जितनी मेरे पास सूजी है उतना ही मैं घी डालूँगी और मैं इसको भूनूंगी। तो इस ब्रांड का हम घी यूज़ करते हैं, आप किसी भी ब्रांड का घी ले सकते हैं। यहाँ ऑस्ट्रेलिया में ये घी बहुत पॉपुलर है, तो इसलिए हम इस ब्रांड का यूज़ करते हैं। तो ये देखिए मैंने ये घी इसमें डाल दिया है और अब मैं इसमें थोड़ा सा, यानी कि एक चम्मच आटा डालूंगी और फिर वही जो हमारा सूजी का, और फिर उसमें मैं आधी कटोरी सूजी डालूंगी। तो इसमें हम घी अच्छे से डालेंगे। वैसे भी घी हलवे में अच्छे से डलता ही है, और क्योंकि ये ToothRecovery पेशेंट के लिए, तो जितना ज़्यादा इसमें घी होगा उतना सॉफ्ट हलवा रहेगा और उतना ईजी टू च्यू होगा। तो मैंने फ्लेम थोड़ी सी हाई कर ली है और ये देखिए मैं इसको अभी ऐसे चलाती रहूँगी। तो जैसे आप देख रहे हो सूजी का कलर एकदम सफ़ेद है, तो जैसे ये भुन जाएगा तो इसका गुलाबी कलर हो जाएगा, यानी कि थोड़ा ब्राउन हो जाएगा, थोड़ा सा पिंकिश कलर हो जाएगा इसका। इसको भुनने में थोड़ा टाइम लगेगा, तो हम इतनी देर में पानी बॉईल कर लेते हैं और चीनी जो है वो हम निकाल लेते हैं। तो जैसे आप देख रहे हैं ये हलवा मेरा भुन गया है, तो इसका जो कलर है वो थोड़ा ब्राउनिश और पिंकिश से आ गया है।
और जो ये हमारा पानी है तो इसका जो नाप है वो इस तरीके से है कि ये हमने ऑलमोस्ट आधा कटोरी ही हमने लिया था हलवा यानी कि सूजी, और एक चम्मच हमने डाला था उसमें आटा। तो ये हमने क्योंकि ToothRecovery पेशेंट के लिए आइडली इसमें जो माप होता है वो 1:4 रेशियो का होता है। मतलब अगर आप एक कटोरी हलवा ले रहे हैं तो आप 4 कटोरी यानी कि 4 कटोरी आप लोगे पानी, और उतना ही यानी कि एक कटोरी ही उसमें जाएगा चीनी। लेकिन हमने यहाँ पे 6 कटोरी पानी लिया है, तो मतलब ये आप समझ लीजिए अगर आधा कटोरी मेरा हलवा है तो मैंने 3 बड़ी कटोरी मैंने इसमें पानी लिया है। तो मतलब मैंने इसके अंदर 1:6 का रेशियो रखा है। तो अब ये पानी उबल रहा है और आप ये देख रहे हैं कि मेरा जो हलवा है ये भी इसने इतना अच्छा कलर छोड़ दिया है और क्या इसमें खुशबू आ रही है, वाह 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 वाह, मज़ा ही आ गया। तो अब इसके अंदर मैं सीधा पानी डालूंगी और ये हमारी चीनी है। देखिए जितना मेरे पास हलवा था उतने ही नाप की मैंने चीनी ली है, शायद उससे 1-2 चम्मच ज़्यादा ही ली होगी क्योंकि हम इसमें पानी ज़्यादा डाल रहे हैं तो हलवे की क्वांटिटी ज़्यादा होगी। तो मैंने थोड़ी सी चीनी मतलब ऑलमोस्ट सेम चीनी ली है। तो गैस को हमने स्लो ही रख दिया है क्योंकि ये हलवा मेरा भून गया है और मुझे इसे जलाना नहीं है, ज़्यादा नहीं भूनना, नहीं तो इसका टेस्ट ख़राब हो जाएगा। तो अब इसके अंदर मैं डालूंगी पानी। अब ये देखिए मेरा पानी भी उबल गया है, तो इसको धीरे धीरे करके पानी डालूंगी ताकि इसमें लम्स ना बने। तो ये देखिए मैंने इसमें बहुत धीरे धीरे करके पानी डाला है, एकदम साइड से मैंने पानी डाला है इसके अंदर, और ये इस तरीके से एक स्लरी टाइप बन गई है मेरी। और अगर आप इसमें हलवे में ट्रिक ये होती है कि अगर आप धीरे धीरे करके पानी डालेंगे और तो फिर हलवे में गांठें नहीं पड़ती, यानी कि लम्स नहीं आते। तो अब ये देखिए बिल्कुल ही स्मूथ सी मेरी स्लरी बन गई है। तो इसको मैंने अभी स्लो फ्लेम पे ही रखा हुआ है। तो अब इसको मैं अभी इतना ही रखूँगी क्योंकि मुझे ToothRecovery पेशेंट के लिए बनानी है ये। तो मैं इसके अंदर चीनी डाल दूँगी और फिर इसको हिला दूँगी और फिर मैं गैस बंद कर दूँगी। वैसे अगर आप 4 कटोरी पानी लेंगे तो हलवे का टेक्सचर थोड़ा सा सॉलिड रहेगा, तो सॉलिड रहेगा, सॉफ्ट रहेगा। ये एकदम ही थोड़ा लिक्विड और सेमी सॉलिड टेक्सचर है क्योंकि ये ToothRecovery पेशेंट के लिए डिश बन रही है। तो इसके अंदर मैंने चीनी डाल दी है, तो बस मैं इसको हिला दूंगी जब तक कि चीनी आपकी गल ना जाए, क्योंकि जब मैं गैस बंद करूंगी और हलवा सेटल डाउन हो जाएगा तो सूजी फूल के उसको फिर थोड़ा सा सॉलिड कर देगी। तो इसलिए मैंने जानबूझ के इसमें पानी ज़्यादा ही डाला है ताकि आफ्टर सम टाइम हलवा खाने लायक रहे और सॉफ्ट ही रहे और थोड़ा लिक्विड स्टेट में ही रहे। चीनी को गलाने के लिए मैंने थोड़ा इसे हाई फ्लेम पे कर दिया है और बस उसको लगातार चला रही हूँ।
बस इसकी अब कंसिस्टेंसी इतनी ठीक है, क्योंकि अभी जब ये थोड़ी देर में ठंडा हो जाएगा तो ये थोड़ा सा और गाढ़ा और सॉलिड हो जाएगा। तो अब मैं इसको बस यहीं पे बंद करती हूँ। तो तैयार है आपकी हलवे की recipe for tooth recovery patient. तो इसको हम थोड़ा ठंडे होने पे सर्व कर सकते हैं और ये ईजी टू च्यू है, ईजी टू ईट है और it's a quick source of energy. Thank you for watching my channel. Please do like, share, subscribe. Thank you.